तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे अगर गैस सिलेंडर से जो गैस चोरी होती है वो एक्चुअली में कैसे होती है और आखिर उससे किस तरीके से बचा जा सकता है, ठीक है। इसी के साथ में सिलेंडर कितने का आ रहा है, अगर आपके घर में गैस कनेक्शन है तो आपको इसके बारे में पता होना ही चाहिए। तो चलिए जान लेते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं जो कि सिलेंडर पे आपको कुछ यहाँ पर नंबर्स देखने को मिलते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं ये है पंद्रह पॉइंट नौ यानी कि पंद्रह किलो नौ सौ ग्राम का ये खाली इसका सिलेंडर होता है खाली, ठीक है, यानी कि बिना गैस का, ठीक है। इसी के साथ में काफ़ी लोग कहते हैं कि इसमें आखिर गैस चोरी कैसे होती है, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ से आप जानते हैं जब भी आप लेकर आते हैं तो इस पर आपको ये पॉलीथन से यानी कि ये सील होती है वो आपको यहाँ पर मिलती है, ठीक है, इस तरीके से लगी हुई। तो अब ये हट जाती है और ऐसे में ये हटती कैसे है वो भी हम जानेंगे। इसी के साथ में अगर इसे कोई दोबारा लगाना चाहे तो इसे दोबारा भी लगा सकता है, ठीक है। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं तो इस तरीके से जो कि है चारों तरफ से अभी ये पूरी तरीके से यहाँ पर लगी हुई है, ठीक है। इस तरीके से हम यहाँ पर इसकी पन्नी है वो चढ़ा देते हैं तो इससे कोई भी अंदाज़ा नहीं लगा सकता है कि जो इसकी गैस निकली हुई है, ठीक है। अब ऐसे में यह है, ये भारत का सिलेंडर है जो कि भारत गैस का, ठीक है, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो यहाँ पर जो कि मैंने आज इसमें यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है जो कि मैंने आज ही सिलेंडर यहाँ पर चेंज करवा के लेकर आया हूँ, ठीक है। और इसकी जो प्राइस है वो नौ सौ चालीस रुपये का जो कि गैस सिलेंडर है इस समय भरा जा रहा है, ठीक है। हालांकि इसकी जो प्राइस है वो यहाँ पर घट गए हैं और गवर्नमेंट की तरफ से यहाँ पर इन्होंने छः सौ दो रुपये देने का वादा भी किया है। इसी के साथ में तीन सौ रुपये इसकी सब्सिडी है। तो यानी कि कुछ लोग हैं जो कि घर पर लाकर देते हैं तो वो अपनी यहाँ पर थोड़ी सी फ़ीस लगा लेते हैं, ठीक है, क्योंकि उन्होंने कहा था कि जो सिलेंडर है जो कि एजेंसी पर ही आपको नौ सौ पच्चीस रुपये का पड़ रहा है और जो कि इसका लेबर चार्ज होता है जैसे कि जो भी यहाँ पर लगते हैं लाने के लिए, ठीक है। तो इस वजह से यहाँ पर उन्होंने मुझे नौ सौ चालीस रुपये का ये सिलेंडर दिया था, ठीक है। इसी के साथ में अब हम यहाँ पर बात करेंगे कि आखिर आप तो ये तो सीख गए कि गैस यहाँ पर किस तरीके से चोरी होती है और ये आखिर ये निकलती किस तरीके से, ठीक है, ये बिना पन्नी फाड़े, ठीक है। तो इसमें एक तार होता है जो कि मैंने आपको यहाँ पर बताया था, ठीक है। तो वो तार आपको सिर्फ खींचना होता है और इसका लॉक है वो यहाँ से हट जाता है। हटने के बाद अभी मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगा, ठीक है। जैसे कि ये है तो ये आपको यहाँ पर सिंपली खींचनी होगी और ये यहाँ से हट जाएगा, ठीक है। यानी कि मैं अभी एक हाथ से यहाँ पर वीडियो शूट कर रहा हूँ और एक हाथ से मैं यहाँ पर ये बता रहा हूँ, ठीक है। तो इस वजह से ये एक हाथ से नहीं निकल पाएगा क्योंकि दोनों हाथों से मुझे करना होगा। और मैंने आपको यहाँ पर ये निकाल के भी दिखाया था, ठीक है। तब आप इसका गैस यूज कर सकते हैं। अब इससे बचने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले जब भी आप सिलेंडर लेने जा रहे हैं तो आपको यहाँ पर दो चीज़ों को चेक करना है। जैसे कि आपको यहाँ पर सबसे पहले तो सिलेंडर का जो वज़न है वो आपको देखना है। सिलेंडर का वज़न कितना भी हो सकता है, चौदह भी हो सकता है, पंद्रह भी हो सकता है या पंद्रह पॉइंट सात नौ आठ जो भी हो वो हो सकता है, ठीक है। इसी के साथ में जो मेन गैस की बात आती है तो वो गैस भी आपको इस पर लिखी हुई देखने को मिल जाती है। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं चौदह पॉइंट टू यानी कि चौदह किलो दो सौ ग्राम इसके अंदर गैस है सिलेंडर के अंदर, ठीक है। तो जब भी आप सिलेंडर लेकर आ रहे हैं तो आपको इस चीज़ को चेक कर लेना है। जैसे कि चीट से आपको यहाँ पर कुछ भी जल्दी नहीं रखना है, ठीक है। चिट तो होती ही होती है सिलेंडर पे। उसके बाद में जब भी आप अपना सिलेंडर लेके आएँ और खल्ला जब भी आप किसी को दें तो इस सिलेंडर को आपको जोख लेना है, ठीक है, यानी कि वज़न देख लेना है, यानी कि आप इसे जोख सकते हैं। उसके बाद में जो यहाँ पर देखने को मिल रहा है पंद्रह पॉइंट नौ, ठीक है, इसका जो सिलेंडर अगर आपका यहाँ पर बैठ रहा है लगभग यहाँ पर आपका तीस किलो सौ ग्राम, ठीक है, अगर तीस किलो आपका सौ ग्राम बैठ रहा है ये पूरा सिलेंडर तो इसका मतलब है कि इसमें जो गैस है वो यहाँ पर चौदह किलो दो सौ ही ग्राम है, ठीक है। हो सकता है थोड़ा बहुत जैसे कि कम अधिक हो सकती है पचास सौ ग्राम, ठीक है, पर ज़्यादा अधिक कम नहीं हो सकती है। तो जब भी अगर आप सिलेंडर लेने जा रहे हैं तो इस चीज़ को ज़रूर चेक कर लें और अपना जब भी सिलेंडर लें तो जोक कर ही लें, ठीक है, यानी कि आप वजन करके ही लें तभी आप यहाँ पर बच सकते हैं, ठीक है। आप जान सकते हैं कि यहाँ से तो ये आराम से निकल जाती है और इसकी जो गैस है इसी तरीके से चोरी हो जाती है। तो उम्मीद करता हूँ आज की इस वीडियो में आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब कर देना और आपके मन में फिर भी किसी प्रकार का कोई सवाल है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।